Welcome in our channel Market News. Please like and subscribe and press the bell icon for latest video. Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में, जिसमें आज बात करेंगे ऊर्जा ग्लोबल लिमिटेड की। दोस्तों तो सीधा चलते हैं, जो इसका अपडेट आया उस पर बात करते हैं। मैं आपको अलग-अलग पीडीएफ पे ले चलता हूँ। इसमें आप देख सकते हैं कि जो अपडेट है वो थर्टीन नवंबर का है, जिसमें इन्होंने बताया है कि <coughs> इनका जो मिस्टर किशन कुमार बंसल, वो as chief financial officer of the company, उसका रेजिग्नेशन यहाँ पे हुआ है। उन्होंने अपना रिजाइन दिया था। तो वहाँ पे क्या है, डेट ऑफ अपॉइंटमेंट जो है इनका सेवन अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी का था। तो ये अपने चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर वहाँ से रेजिग्नेशन दिए हैं। तो थर्टीन नवंबर को उनका बोर्ड मीटिंग जो है वहाँ पे डायरेक्टर का बोर्ड मीटिंग हुआ है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ से फिर दूसरा पीडीएफ ओपन करते हैं, जिसमें इन्होंने ये इन्फॉर्म किया है कि intimation of appointment of chief financial officer, उसमें इन्होंने मिस्टर कमल कुमार शर्मा, इनको इन्होंने अपॉइंट किया है as a chief financial officer of the company and a key managerial person of the company, यानी दोनों पोस्ट पे इनको, अ, अप्रूवल मिला है। इसमें क्या है, जो चेंज का रीजन था वो क्या था कि रेजिग्नेशन जिसके कारण दिया तो वहाँ से अपॉइंट किया गया है। इनका थर्टीन नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन से इनका जो, अ, कार्यकाल है वो शुरू हुआ है। और अगर इनके बारे में ब्रीफ प्रोफाइल करें तो इनके पास एक एक्सपीरियंस है थर्टी ईयर्स का field accounting and finance management में, and his last assignment was with the Orient Press Limited which is listed at NSE, prior to which he had worked with large public companies. Further, his board vision as strategy will help the company to emerge from the challenging situation that the company may come across. तो यहाँ देख सकते हैं एक्सपीरियंस, जिनको थर्टी ईयर का एक्सपीरियंस है उनको नया चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के तौर पे चुना गया है। और यहाँ पे जो तीसरा <coughs> पीडीएफ पे मैं आपको ले चलना चाहूँगा, उसमें इन्होंने देख सकते हैं जो पूरा डिटेल्स है उसके बारे में बताया कि मिस्टर मोहन जगदीश अग्रवाल के बारे में यहाँ पे देख सकते हैं। शुरुआत से पीडीएफ देखते हैं तो यहाँ पे क्या outcome of board meeting held on Saturday, इसमें क्या है कि approval of unaudited financial result along with limited review report. तो इसका अभी तक ये अवेलेबल नहीं है, जैसे ही आएगा अवेलेबल आएगा रिजल्ट मैं वहाँ से बता दूंगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि जो एडिशनल डायरेक्टर और मैनेजिंग डायरेक्टर है वहाँ पे, तो ये अभी बोर्ड का चेंजेस था वहाँ पे। और appointment of mister Kamal Kumar Sharma chief financial officer, And change in designation of Mister Mohan Jagdish Agarwal from additional director to managing director. तो वहाँ पे अब जो मिस्टर मोहन जगदीश अग्रवाल है वो अब कंपनी के डायरेक्टर बन चुके हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर, जो कि पहले एडिशनल डायरेक्टर थे। तो वहाँ पे अगर इनकी बात करें एक्सपीरियंस की तो देख सकते हैं he worked as a president programming and marketing in Mudra Lifestyle Limited from 2003 to 2012। And इनका देख सकते हैं कि बॉम्बे रायन फैशंस लिमिटेड में 1999 से 2003 तक ये प्रोडक्शन प्लानिंग एंड मार्केटिंग में थे। And currently he is director of Mega Nirman and Industry Limited, Urja Batteries Limited and Leaf Fashions Private Limited. Further his board vision and strategy will help the company to emerge from the challenging situation that the company may come across. तो वहाँ देख सकते हैं दो चेंजेस यहाँ पे देखने को मिला है। तो अभी जो मिस्टर मोहन जगदीश अग्रवाल है वो मेगा निर्माण इंडस्ट्री लिमिटेड के एडिशनल डायरेक्टर हैं, ऊर्जा बैटरी लिमिटेड के डायरेक्टर हो चुके हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर, और लीफ फैशन प्राइवेट लिमिटेड के एडिशनल डायरेक्टर हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ऐसे जो चेंजेस हैं मैनेजमेंट में उस पर बिल्कुल एज ए इन्वेस्टर ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही की पॉइंट्स होते हैं किसी भी शेयर के प्राइस मूवमेंट के लिए, और ये प्राइस सेंसिटिव भी बहुत होते हैं, क्योंकि यहाँ से अगर कोई बहुत बढ़िया बंदा वहाँ पे आएगा तो उसके कारण आपको कंपनी में फाइनेंशियल ये सब भी चेंज होते हुए दिख सकते हैं। तो दोस्तों अगर यहाँ से अगर बात करेंगे टेक्निकल्स की तो देख सकते हैं इसका परफॉर्मेंस कितना शानदार रहा है शेयर का। टू इयर्स का रिटर्न जो है 349% है, वन ईयर का रिटर्न 158%, सिक्स मंथ का रिटर्न 11, थ्री मंथ का रिटर्न 10%। बाकी उसके बाद से थोड़ा करेक्शन देखने को मिला है और उसके बाद से देख सकते हैं आगे भी बहुत बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है, क्योंकि अगर ईवी रेवोल्यूशन की बात करें तो वहाँ पे एक बहुत बड़ा प्लेयर है ये, और रिन्यूएबल एनर्जी में भी इसका अच्छा खासा कारोबार है। तो अगर फाइनेंशियल्स की बात करें तो आप देख सकते हैं किस तरह के चेंजेज आपको देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ एस एस एच फंड जो पहले कंटिन्यूएशन था वहाँ पे इंक्रीमेंट देखने को मिला है। यहाँ पे आपको पिछले दो सालों में नॉन करंट लाइबिलिटीज में भी इंक्रीमेंट देखने को मिला है। करंट लाइबिलिटीज लगातार अब ऊपर की तरफ हर साल बढ़ता गया है। उसके बाद इक्विटी एंड लाइबिलिटीज में अच्छा परफॉर्मेंस है, करंट एसेट में बढ़िया देखने को मिला है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको हर तरह से पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में यहाँ पे देख सकते हैं 68% पब्लिक का होल्डिंग है, प्रमोटर 31.97 है, डीआई का 0.01% है, लेकिन आपको इसमें फिगर में बहुत जल्द बड़ी चेंजेस देखने को मिल सकती है। और दोस्तों यहाँ पे और बात करेंगे तो अगर टेक्निकल्स में देखें इंडिकेटर्स में तो आपको यहाँ पे बेंचमार्क इंडेक्स से पॉजिटिव व्यू और मैकडी भी पॉजिटिव दिखा रहा है, रेट ऑफ चेंज भी पॉजिटिव है, तो बिल्कुल पॉजिटिव व्यू लेकर ही चलना है।
और यहाँ पे अगर डिलीवरी की बात करें तो डिलीवरी 50 परसेंट से ऊपर लगातार उठाई जा रही है, तो ये भी एक पॉजिटिव संकेत है। और यहाँ पे अगर टारगेट की बात करें तो देख सकते हैं सिक्स मंथ का लो थ्री सिक्स रुपीज़ है और high eight point eight one है। तो यहाँ से जो पहला टारगेट सेट करेंगे वो रहेगा आपका सेवन पॉइंट सेवन फाइव का। पहला जो टारगेट रहेगा सेवन पॉइंट सेवन फाइव और जो दूसरा टारगेट रहेगा एट रुपीज़ के और तीसरा जो टारगेट रहेगा <coughs> एट पॉइंट थ्री फाइव। दोस्तों आपको शॉर्ट टर्म में ये तीनों लेवल्स अचीव होते हुए दिख सकते हैं। दोस्तों ऐसे ही अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आप कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाएँ। दोस्तों अगर आप शॉर्ट टर्म बेसिस पे प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आप मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। वहाँ पे मैं short term positional call share करता हूँ, तो आप वहाँ जुड़कर अपना प्रॉफिट बना सकते हैं। बिल्कुल फ्री टेलीग्राम चैनल है। वहाँ पे मैं पिछले ही दिनों मैंने इंडियन एनर्जी एक्सचेंज का कॉल शेयर किया था, वहाँ पे उसने सारे टारगेट अचीव होते हुए दिखे और आप वहाँ पे जाकर चेक कर सकते हैं कि उसके टारगेट किस प्रकार से मीट कर रहे हैं और किस तरह का एक्यूरेसी है। दोस्तों तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए न्यूज़ नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।